आइए नाजरीन, आज हम आपको LEMON CHICKEN बनाने की recipe देते हैं। इसके लिए हमने एक बहुत बड़ा सा लेमन जो है वो हाफ स्क्वीज़ किया है, आधा लेमन जो है उसको निचोड़ लिया है एक सॉस पैन में, और इसमें हमने इतना पानी डाला है कि ये वन कप हो जाए, यानी कि लेमन जूस और वाटर मिला के वन कप हो गया है। इसमें हमने फाइव टेबल स्पून भर के शुगर के डाल दिए हैं और इसके बाद हमने इसमें हाफ इंच का जिंजर का पीस डाला है, येलो फूड कलरिंग डाली है और इसको फिर हिलाकर पकते रहने देना है। कॉर्नफ्लावर लिया है, यानी कि कॉर्न स्टार्च, इसको हमने एक कप में पानी के साथ थोड़ा सा घोल लेना है। सेवन टू टेन मिनट्स के लिए आ, आपने ये जो लेमन जूस है इसको उबलते रहने देना है और जब ये उबल रहा हो तो इसमें थोड़ी थोड़ी ये कॉर्न स्टार्च जो है ये इसमें डालनी है, यहाँ तक कि ये थिक होने लगे। थोड़ा थोड़ा करके डालें, ये ना हो कि आपका सॉस जो है ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाए। अगर आपने इसको chicken के ऊपर ही डालना है उसी वक्त खाने के लिए तो आप इसको काफ़ी थिक बना लें, और अगर आपने इसमें chicken डिप करके बाद में खानी है तो थोड़ा सा इसको लाइट रहने दें। पाइनएप्पल के चंक्स जो हैं वो हमें इसमें पसंद हैं पर्सनली, इस वजह से हमने इसमें डाल लिए हैं। कुछ लोग नहीं डालते, कुछ लोग पसंद करते हैं। जिंजर का पीस जो है वो हमने इसमें से निकाल लिया है और ये देखिए हमारा लेमन सॉस जो है ये बिल्कुल तैयार है। LEMON CHICKEN जो है वो बिल्कुल उसी तौर पर तैयार होती है जिस तरह पर के हमने स्वीट एंड सावर में तैयार की है, जिसके लिए हमने सबसे पहले तो बोनलेस ब्रेस्ट फिलेट्स लिए हैं जिनको हमने क्यूब्स में काट लिया है। इसमें हमने हाफ टी स्पून जो है वो सॉल्ट का डाला है, हाफ टी स्पून फुल, और हाफ टी स्पून फुल ही हमने गार्लिक पाउडर का डाला है। वन थर्ड टी स्पून जो है वो हमने इसमें वाइट पेपर का डाला होगा और इसके बाद हमने इसमें वन एट्थ कप जो है वो वाटर का ऐड किया है, पानी डाला है। इसको हमने अच्छी तरह से हाथ से मिला लिया है और इसको अब हमने कवर करके ट्वेंटी मिनट्स के लिए फ्रिज में रख लेना है। अब जो बैटर बनाना है इसके लिए उसकी हम तैयारी शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने एक अंडा लिया है, वन एग, और इसमें हमने वन टीस्पून फुल जो है फाइव एम एल का वो गार्लिक पाउडर का डाला है और हाफ टी स्पून जो है वो हमने इसमें सॉल्ट का डाला है। पिंच ऑफ वाइट पेपर डाली है, एक चुटकी, और इसके बाद हमने इसमें टू टेबल स्पून जो है वो कॉर्नफ्लावर का डाला होगा। अब हमने इसमें गाहे गाहे वन कप जो है वो पानी का ऐड किया है, वाटर, और इसको अब हमने बीट कर लेना है। बीटर ना हो तो बेशक हाथ से ही फेंट लें। वन एंड अ क्वार्टर कप हमने इसमें प्लेन फ्लावर का डालना है, आ, यानी कि मैदे का। अब जब ये फेंट लें तो इसमें थ्री टेबल स्पून फुल जो है वो कुकिंग ऑयल का डाल लें। आखिर में हमने इसमें one and a quarter teaspoon full जो है वो बेकिंग पाउडर का डालना है और फिर इसको फेंट कर टेन मिनट्स के लिए रखे रहने देना है। chicken जो है उसको हमने ट्वेंटी मिनट्स के बाद फ्रिज से निकाला है और उसमें हमने वन टेबल स्पून फुल जो है वो कॉर्नफ्लावर का डाल देना है। फ्राइंग के लिए कुकिंग ऑयल ले लें और उसको गर्म होने के लिए रख दें। दूसरी तरफ बैटर में जो chicken हमने तैयार की थी वो हमने मिला लेनी है। अब हमने किसी भी चीज़ की नोक से chicken को इस ऑयल में डाल डाल कर तल लेना है। बस मीडियम हीट पे इसको तलते रहना है यहाँ तक कि ये बिल्कुल क्रंची हो जाए, लाल हो जाए। ये देखिए हमारी chicken जो है ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको निकाले लेते हैं। तो ये तो थी LEMON CHICKEN की recipe. आप, आप चाहें तो आप इसे पूरे ब्रेस्ट फिलेट के साथ भी बना सकते हैं। कुछ लोग तलने के बाद इसको काटना पसंद करते हैं। तो खुदा करे कि ये recipe जो है ये आपको पसंद आए और आपकी बहुत अच्छी तैयार हो। जाते जाते एक बात का जिक्र और करते चलें कि हमारा फेसबुक पेज भी है जहाँ पर बहुत सी अच्छी रेसिपीज़ और टिप्स वगैरह आपकी नज़र से गुजरेंगी। आप चाहें तो आप उसे भी देख सकते हैं। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।